हेलो गाइस, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो गाइस आज की वीडियो में हम unit के बारे में जानेंगे। आपने देखा होगा कि जो आपका बिजली का बिल आता है वो unit में आता है। तो गाइस unit होता क्या है और कैसे यह बनता है, कैसे इसे निकाला जाता है, और आपके घर में जो पंखा होता है, टीवी होता है, बल्ब होता है, ये कितनी देर में एक unit बना देते हैं और यह एक दिन में कितनी बिजली खाते हैं। तो इन सारे सवालों के जवाब मैं इस वीडियो में पूरी तरीके से देने वाला हूँ। तो गाइस वीडियो बिल्कुल भी स्किप मत करना, छोटा सा ही वीडियो होगा लेकिन पूरी ज़िंदगी आपके काम आने वाला वीडियो है। तो बिल्कुल इसे पूरा देखिए, एक एक बात आप बारीकी से समझ जाएंगे कि unit कैसे होता है। और हाँ गाइज, एक unit का कितना पैसा सरकार लेती है ये भी मैं आपको अंत में बताऊंगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो अब हम बात करेंगे कि unit होता क्या है। तो guys unit basically K W H होता है। आपने मीटर में देखा होगा ये तीन चीज़ आती है, इसी को हम unit कहते हैं। तो गाइज इसमें क्या होता है, के और डब्लू तो होता है आपका लोड, ये लोड है, और एच होता है आपका हावर यानी घंटा। ठीक है गाइज, ये घंटा होता है। तो के डब्लू तो के डब्लू जो होता है ये है लोड, आपके घर में जो लोड चलता है, और कितने घंटे चला ये होता है आपका घंटा। ठीक है गाइज, तो इन दोनों को मिलाकर के ही एक unit बनता है। ठीक है गाइज, तो ये तो ऊपर की बात होगी। अब मैं एक्चुअल बता दूं कि एक unit कितना होता है। तो गाइज एक unit होता है बराबर एक हज़ार वाट। ठीक है गाइज, एक हज़ार वाट को हम एक unit कहते हैं। अगर आपने एक हज़ार वाट बिजली अपने घर खर्च कर दी, ठीक है गाइज, एक हज़ार बिजली, एक हज़ार वाट बिजली अगर आपने घर, अपने घर में खर्च कर दी तो समझो आपने एक unit बिजली खर्च कर दिया। अब उसका जितना भी चार्ज होगा वो आपसे लिया जाएगा। और गाइज के डब्ल्यू एच में के का मतलब एक हज़ार होता है, एक हज़ार। ठीक है, तो के का मतलब एक हज़ार होता है यानी एक किलो। ठीक है गाइज, अगर आपका एक हज़ार वाट बिजली हो गया तो इसे आप एक के वाट बिजली कहेंगे। ओके गाइज, इसलिए के लगाया जाता है। तो गाइज ये तो हो गया एक unit. अब हम देखेंगे वाटेज क्या होता है। तो गाइज वाटेज बेसिकली होता है किसी भी मशीन की बिजली खर्च करने की दर, यानी वो लगातार कितनी बिजली खर्च कर रही है, यूज़ कर रही है, उसे हम वाट में मापते हैं। जैसे आपने देखा होगा बल्ब जो होता है वो सौ वाट में भी होता है। पहले जो आते थे बल्ब वो लगभग सौ वाट दो सौ वाट के आते थे, लेकिन आजकल तो LED बल्ब आने लगे, पाँच वाट दस वाट और पंद्रह वाट इस तरह के आने लगे, तो ये वाटेज कम हो गया। पहले जो आते थे वो सौ वाट के आते थे। तो ये जो सौ वाट आपको नज़र आ रहा है ये वो बल्ब बिजली खर्च करता है लगातार, वो वाटेज ये होता है, इसी को हम लोड को वाटेज कहते हैं। ठीक है गाइस, अब जैसे मैंने आपको बताया, मैं यहाँ पे बता देता हूँ। तो जैसे मैंने आपको बताया एक हज़ार वाट बराबर होता है एक किलो वाट, यानी एक unit जो बनेगा वो एक हज़ार वाट बिजली को खर्च करने के बाद बनेगा। तो गाइस अब हम देखेंगे कि कोई मशीन आपकी कितनी देर में एक unit बना देती है, ठीक है। सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा हर मशीन की अपनी वाटेज होती है। जैसे बल्ब 100 वाट के भी आते हैं, 5 वाट के, 10 वाट के भी आते हैं। प्रेस आपकी होती है 500 वाट की भी आती है, 1000 वाट की भी आती है। तो जो वाटेज होती है वो उनकी बिजली लगातार खर्च करने की दर होती है, ठीक है। फ़िलहाल हम एक बल्ब की बात कर लेते हैं और हमारे पास 100 वाट का बल्ब है, ठीक है गाइस, ये 100 वाट का बल्ब है, तो इसकी बात कर लेते हैं। तो गाइस वो unit निकालने का एक फॉर्मूला होता है जो होता है W into H into day, day मतलब दिन, और बटे एक हज़ार, ठीक है गाइस। ये फॉर्मूला होता है unit निकालने का, इससे हमारे पास unit आ जाएगी। तो चलिए हम इसी से निकालते हैं फॉर्मूले से। सबसे पहले W जो होता है वो वाटेज होता है, तो हमारे पास 100 वाट का बल्ब है तो ये 100 हमने लिख दिया गुणा, और H मतलब हो गया हावर यानी घंटा, और D मतलब दिन हो गया। तो चलिए एक घंटा हमारा एक बल्ब जला 100 वाट का और एक ही दिन जला, ठीक है, बटे एक हज़ार, ठीक है गाइस। अब हम इसे कैलकुलेशन करेंगे तो दो जीरो से दो जीरो कैंसिल कर दीजिए और ऊपर एक आ जाएगा, नीचे दस आ जाएगा, ठीक है। जब इसे आप काटोगे तो पॉइंट फाइव आएगा, तो यानी ये आ गया हमारे पास unit. तो इसका मतलब है एक घंटे हमारा 100 वाट का बल्ब जो जला उसने पॉइंट फाइव unit बिजली खाई, ये बहुत ही कम है। तो गाइस ये तो एक कैलकुलेशन ऊपर की हो गई। अगर आपको ये देखना है कि 100 वाट का बल्ब कितने घंटे में एक unit बनाता है तो उसका सीधा सा हिसाब है, ऊपर आपको पता है 1000 वाट का एक किलो वाट होता है, यानी एक unit, 1000 वाट का एक unit बन जाता है। तो अब हमें क्या करना है, 1000 तो ऊपर लिखना है, जितने भी वाट का आपका डिवाइस है उसको आपको नीचे से भाग देनी है। हमारे पास 100 वाट का बल्ब है, हमें देखना है कितनी देर में ये एक unit बनाता है। तो 1000 को आप 100 से गुना कर, भाग कर दीजिए, इसे कैंसिल कर दीजिए दो जीरो, तो ऊपर आ गया 10, यानी 10 घंटे अगर एक बल्ब आपका 100 वाट का जलेगा तो वो एक unit आपकी खर्च कर देगा बिजली, ठीक है गाइस। इस तरह से आप कैलकुलेशन कर सकते हैं। उसके बाद अगर वही बल्ब आपका 200 वाट का है, ठीक है गाइस, 200 वाट का, तो अब हमें क्या करना है, हमारे पास एक unit की वैल्यू हमें पता है 1000 वाट होती है, 1000 वाट बराबर एक unit, ठीक है, एक unit.
तो हमें क्या करना है, 200 से इसको भाग करना है। सेम इसी तरह से दो जीरो आप काट दीजिए, नीचे दो है ऊपर दस है, तो अब आ गया पाँच घंटे। ये आपका टाइम निकल के आ रहा है, ठीक है गाइस। तो अगर 200 वाट का बल्ब आप लगातार जला रहे हो तो पाँच घंटे में वो एक unit पूरी खर्च कर देगा। तो गाइस अब बात कर लेते हैं हम फ़ैन की, ठीक है गाइस। फ़ैन जो पंखे होते हैं तो वो आपके घर में चलते रहते हैं, तो वो कितनी बिजली खाते हैं, क्योंकि फ़ैन सबसे ज़्यादा यूज होता है घर में। तो मान लीजिए पैंसठ वाट का आपके घर में फ़ैन है, छत का पंखा, और वो लगातार चल रहा है, तो हमें नहीं पता कि वो कितनी देर में एक unit खा लेगा। तो हम क्या करेंगे, हमें ये पता है एक unit बराबर होता है एक हज़ार वाट, और हमारे पास पैंसठ वाट का पंखा लगातार चल रहा है। तो अब हम क्या करेंगे, इस एक हज़ार वाट को पैंसठ से भाग कर देंगे, तो इसे कैलकुलेशन करके जो आएगा पंद्रह पॉइंट थ्री सेवन घंटा, ठीक है गाइस। तो गाइस अगर पैंसठ वाट का जो फ़ैन है वो लगातार पंद्रह पॉइंट थ्री सेवन घंटे चलेगा तो वो एक unit बिजली खर्च कर लेगा, ठीक है गाइस। तो इस तरह से हम unit को निकाल लेते हैं। अब हमें देखना है टीवी, जो आपके घर में टीवी भी बहुत यूज होता है। तो मान लीजिए टीवी आपका जो है वो है 500 वाट का, समझ लीजिए ये एक उदाहरण है। 500 वाट का जो टीवी है अगर वो आपके घर में लगातार तीन चार घंटे भी चलता है तो सिंपल वही फॉर्मूला है, एक हज़ार वाट यानी एक किलो वाट बटे 500 वाट। इसे आप कैंसिल करो तो ठीक है गाइज, इसका मतलब है 500 वाट का अगर आपका टीवी है और वो अगर दो घंटे चलता है तो वो एक, एक unit बिजली खर्च कर देगा, ठीक है गाइज। तो इसी तरह से एक सिंपल फॉर्मूला है, आप सीधा लिखिए, एक unit का आपको पता है कि एक unit बराबर होता है एक हज़ार वाट, यानी एक हज़ार वाट, इसको कहते हैं हम वन किलो वाट, ठीक है, ये हमें पता है। अगर आपको कोई भी चीज़ निकालना है तो सीधा एक हज़ार वाट को आप ऊपर लिखिए और नीचे उस जितनी भी वो डिवाइस की वाटेज होती है उससे भाग कर दीजिए। मान लीजिए आपके घर में जो कूलर होता है वो लगभग 300 वाट का होता है, ठीक है गाइज, तो 300 वाट का जो कूलर है वो कितनी देर में एक unit बना देगा, तो हम दो जीरो से ये दो जीरो कैंसिल कर देंगे। तो गाइज ये कूलर जो है ये तीन पॉइंट थ्री थ्री घंटे में आपकी एक unit खर्च कर देगा। यानी गाइज आप मान सकते हैं लगभग सवा तीन घंटे में एक कूलर आपका एक unit बिजली खर्च कर लेगा। तो गाइज इस तरीके से आप किसी भी चीज़ का unit निकाल सकते हैं कि कितनी देर में वो एक unit खर्च कर रहा है। अब गाइज हम बात करते हैं कि सरकार हमसे किस तरह से unit के हिसाब से हमसे पैसा लिया जाता है। तो गाइज सबसे पहले जानेंगे कि unit होता क्या है। तो गाइज unit एक इकाई बना रखी है सरकार ने जिससे वह हमसे पैसा लेती है। जैसे मान लीजिए एक unit है तो एक unit का मान लो सरकार दो रुपये हमसे लेती है, तो इसी हिसाब से unit एक इकाई बना रखी है सरकार ने, जिससे वह हमसे पैसा लेती है। जैसे गाइस अगर आप पानी को या लिक्विड को मापेंगे तो उसे लीटर में मापेंगे, कोई आपका फल वगैरह होगा तो उसे किलोग्राम में, ऐसे ही बिजली को unit में मापा जाता है। ठीक है गाइस, तो गाइस सरकार ने एक unit की एक पर्टिकुलर वैल्यू कीमत रखी हुई है जो सरकार हमसे लेती है। अब हम मान लेते हैं एक unit का सरकार हमसे लेती है दो रुपया। ठीक है गाइस, दो रुपया। तो अगर हमारे घर में जो पूरे महीने की unit बनती है वो 200 unit बनती है, तो अब आपको क्या करना है, 200 को दो रुपये से गुना करना है, तो इसका आंसर आ जाएगा 400 रुपये। तो यानी 200 unit आपकी खर्च हुई तो आपके 400 रुपये महीने का बिल आएगा। ठीक है गाइस, तो इस तरीके से आप पूरा का पूरा unit को आप निकाल सकते हो। और गाइज मैं समझता हूँ कि unit का जितना भी आपको डाउट था वो क्लियर हो चुका है, कैसे आप unit निकाल सकते हो और किस तरह से आपके पास बिल आता है, ये सब कुछ आप इस वीडियो में समझ चुके हो। और गाइज फिर भी अगर आपका कोई क्वेश्चन रह जाता है, किसी प्रकार का कोई डाउट है, तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर लिखिएगा, उसको मैं आपको आंसर करने की पूरी पूरी कोशिश करूँगा और मैं आंसर ज़रूर दूंगा। ठीक है गाइज, तो आज की वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और इसी तरह की और भी वीडियो मैं जल्दी से जल्दी लेकर आता रहूँगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में गाइज, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।